नमस्ते, गुड मॉर्निंग, Zee Hindustan देख रहे हैं आप और मैं हूं प्रीति नेगी आपके साथ। सबसे पहले आपको बताते हैं आज की वो कौन सी चार बड़ी खबरें हैं जिन पर दिन भर हमारी नजर बनी रहेगी। आज की पहली बड़ी खबर, जी हां, ये जान लीजिए आप, क्योंकि पाकिस्तान से जुड़ी ये खबर है, पाकिस्तान से है ये खबर, जहां इमरान के पास अब महज गिनती के कुछ मिनट ही बाकी रह गए हैं, फिर इमरान खान पाकिस्तान के पूर्व पीएम हो जाएंगे। लेकिन कैसे, किसके गुणागणित की चाल में फंस गए हैं नियाजी, ये हम आपको आगे बताएंगे। दूसरी बड़ी खबर रूस यूक्रेन वॉर से संबंधित ये खबर है, जुड़ी हुई है, जहां अब लगता है कि यूक्रेनी राष्ट्रपति को यूरोपीय यूनियन खुलकर मदद देने को तैयार है। आज ईयू की प्रमुख कीव जाएंगी, जहां ज़ेलेंस्की से वो मिलेंगी, मुलाकात करेंगी और बूचा शहर में स्थित रूसी नरसंहार का जायजा लेंगी। माना यह जा रहा है कि अपने इस दौरे पर यूक्रेन को और ज्यादा मदद देने का वो ऐलान भी कर सकती है ईयू प्रमुख। और इसी के साथ दिन भर हमारी नजर इस खबर पर बनी रहेगी।
नमस्ते, सुप्रभात, Zee Hindustan देख रहे हैं आप, रोहित पोखरियाल आपके साथ। तीसरी खबर क्या होगी? उत्तर प्रदेश के सीएम yogi aditynath से जुड़ी हुई है, जिनके ट्विटर हैंडल को किसी हैकर ने हैक कर लिया और उनके प्रोफाइल फोटो को भी चेंज कर दिया। इसके साथ ही को फाउंडर के नाम के साथ भी छेड़खानी की है। चौथी खबर क्या रहेगी आज की? उत्तर प्रदेश में आज एम एल सी की सत्ताईस सीटों पर मतदान होना है। सुबह आठ बजे से शाम चार बजे तक वोटिंग होगी और इस चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच कांटे की टक्कर मानी जा रही है, खासकर पूर्वांचल में, जहां कई सीटों पर त्रिकोणीय मुकाबला है। कौन कौन सी है वो सीट, ये हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं फटाफट अंदाज में अब तक की सौ बड़ी खबरें।
पाकिस्तान में आज अविश्वास प्रस्ताव का सामना करेंगे इमरान खान। नेशनल असेंबली में अविश्वास प्रस्ताव पर सुबह साढ़े ग्यारह बजे होगी वोटिंग।
पाकिस्तान में इमरान खान की कुर्सी आज जानी तय। नेशनल असेंबली में इमरान खान के पास नहीं है बहुमत।
पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में वोटिंग के पहले इस्तीफे दे सकते हैं इमरान खान, पाकिस्तानी मीडिया के हवाले से खबर।
अविश्वास प्रस्ताव से पहले इमरान खान ने पाकिस्तान की जनता को किया संबोधित, कहा सुप्रीम कोर्ट के फैसले से नाराज हूं, कोर्ट ने विदेशी साजिश की जांच नहीं की।
हार के डर से इमरान ने पाकिस्तान की जनता को भड़काया, कहा खुलेआम सांसद खरीदे जा रहे हैं, विपक्ष और मीडिया के लोग बिके हुए हैं।
इमरान खान ने की भारत की तारीफ, कहा किसी भी सुपर पावर में इतनी हिम्मत नहीं कि भारत के खिलाफ साजिश कर सके, हिंदुस्तान एक खुददार देश।
इमरान खान ने पीटीवी पर दिए एक इंटरव्यू में कहा पाकिस्तान की छवि पहले से अच्छी हुई है, पाकिस्तान की जनता हमारे साथ है।
पाकिस्तान के मंत्री फवाद चौधरी का बड़ा दावा, Suprem Court के फैसले के खिलाफ करेंगे अपील, बड़ी बेंच में दाखिल करेंगे रिव्यू पिटीशन।
मरियम नवाज ने इमरान खान पर साधा निशाना, कहा इमरान को चले जाना चाहिए हिंदुस्तान, इमरान को इंडिया ज्यादा पसंद है।
पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बन सकते हैं शहबाज शरीफ, विपक्षी दलों ने शहबाज को चुना अपना नेता।
पाकिस्तान की नई सरकार में मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो का होगा अहम रोल, दोनों को मिल सकते हैं अहम मंत्रालयों की जिम्मेदारी।
पाकिस्तान में पी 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 प्रमुख बिलावल भुट्टो का बयान, कहा मुल्क में चुनाव सुधार के बाद तुरंत हो चुनाव, इसी साल होने चाहिए चुनाव।
पाकिस्तान में चल रहे सियासी संकट के बीच चीन का बयान, कहा पाकिस्तान के सियासी हालात का चीन पाकिस्तान के रिश्ते पर असर नहीं पड़ेगा।
आतंकी हाफिज सईद को इकतीस सालों की सजा, पाकिस्तान के एंटी टेरर कोर्ट ने सुनाई सजा, पाकिस्तान मीडिया रिपोर्ट्स की जानकारी।
टेरर फंडिंग के दो मामलों में आतंकी हाफिज को इकतीस साल की सजा, हाफिज पर तीन लाख चालीस हजार रुपए का लगा जुर्माना।
रूस यूक्रेन युद्ध का पैंतालीसवां दिन आज, डेढ़ महीने बाद भी दोनों देशों के बीच भीषण युद्ध जारी, यूक्रेन ने कई शहरों पर कब्जा लिया वापस।
मारियोपोल में रूस के ताबड़तोड़ हमले जारी है। मारियोपोल में आजोव सशस्त्र बलों पर रूस ने किया हवाई हमला, हमले के बाद हुआ भीषण धमाका।
दोनेत्स्क में रूसी सेना का भीषण हमला जारी, दोनेत्स्क गणराज्य में उड़ान भरते नजर आए रूसी एयरक्राफ्ट, लड़ाकू विमानों की आवाज सुन दहशत में आए लोग।
यूक्रेन के कई शहरों पर हवाई हमले का अलर्ट जारी है, जान बचाने के लिए बंकर का सहारा ले रहे हैं लोग।
रूस को यूक्रेन से पीछे धकेलने में जुटी यूक्रेन की सेना, यूक्रेन की सेना ने एक रूसी टैंक को किया नष्ट, टैंक पर हमले का वीडियो आया सामने।
बूचा से रूसी सेना के लौटने के बाद राहत बचाव का काम जारी है। फॉरेंसिक टीम ने दो महिलाओं समेत युद्ध में मारे गए बीस लोगों के शवों को किया बरामद।
रूस के खिलाफ जर्मनी की बड़ी कार्रवाई, जर्मनी ने चालीस रूसी राजनयिकों को किया निष्कासित।
यूक्रेन के क्रामाटोर्स्क स्टेशन पर रूस की जोरदार एयर स्ट्राइक, क्रामाटोर्स्क स्टेशन पर हमले में उनतालीस लोगों की मौत की खबर।
क्रामाटोर्स्क स्टेशन पर हमले को लेकर रूस का बयान, कहा स्टेशन पर हमले में हमारा कोई हाथ नहीं।
रूस से युद्ध के बीच यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय का दावा, यूक्रेन के उत्तर से रूसी सेना की हुई पूरी तरह वापसी, दक्षिण में इज़ियम शहर पर भी रूसी सेना के अभी कब्जे की है खबर।
मारियोपोल में रूस ने किया बड़ा हमला, आज़ोव बटालियन पर रूसी सेना ने की बमबारी।
यूक्रेन के ओडिशा पर काला सागर से रूस का हमला, रूस के अटैक में कई इमारतें हुई तबाह।
क्रीमिया से रूस ने यूक्रेन पर दागी ऑनेक्स मिसाइल, रूसी रक्षा मंत्रालय ने साझा किया वीडियो।
यूक्रेन के याहिदिन में रूस के हमलों में मारे गए यूक्रेनी नागरिकों को दी गई श्रद्धांजलि, स्कूल की दीवारों पर मरने वालों के नाम लिखे गए।
यूक्रेन के अवदिवका में भी संघर्ष जारी, दोनेत्स्क के अलगाववादी सैनिक कर रहे हैं अटैक।
यूपी सीएमओ ऑफिस का ट्विटर हैंडल हुआ हैक, हैकर्स ने अकाउंट से बदली सीएम योगी की प्रोफाइल पिक्चर।
उत्तर प्रदेश में एम एल सी चुनाव के लिए मतदान आज, सत्ताईस सीटों पर डाले जाएंगे वोट, बारह अप्रैल को होगी मतगणना।
यूपी विधान परिषद के रण में नौ सीटों पर बीजेपी की निर्विरोध जीत तय। समाजवादी पार्टी ने कई जगहों पर उम्मीदवारों के नाम वापस लिए।
एम एल सी चुनाव के लिए गोरखपुर में मतदान करेंगे सीएम योगी, तो प्रयागराज में डिप्टी सीएम केशव प्रसाद डालेंगे मत।
वाराणसी, चंदौली और भदोही जिले में चार हजार नौ सौ उनचास मतदाता करेंगे अपने मताधिकार का प्रयोग। वाराणसी में इस बार त्रिकोणीय मुकाबला।
यूपी में योगी सरकार का बड़ा आदेश, डी बी टी के माध्यम से बच्चों की यूनिफॉर्म का पैसा सीधा खाते में जाएगा, बैग की धनराशि भी सीधा बैंक अकाउंट में ट्रांसफर।
यूपी में बुलडोजर को लेकर सीएम योगी का आदेश, बेवजह गरीब और बेकसूरों को अफसर ना करे परेशान, किसी गरीब की झोपड़ी और दुकान पर ना चलाएं बुलडोजर।
सीएम योगी का अफसरों को निर्देश, सिर्फ अवैध निर्माण और अतिक्रमण के खिलाफ हो कार्रवाई, माफियाओं के ठिकानों पर चलता रहे बुलडोजर।
गोरखपुर में आयुष विश्वविद्यालय के निरीक्षण के दौरान अधिकारियों को सीएम योगी की फटकार, काम में सुस्ती को लेकर डी एम को दिए निर्देश, ठेकेदार को करे ब्लैकलिस्ट।
यूपी में मदरसों की कायाकल्प पर उलेमाओं को ऐतराज, योगी सरकार की मंशा पर सवाल, कहा सरकार पहले बताए महापुरुष कौन होंगे जिनकी पढ़ाई जाएगी जीवनी।
यूपी के मौलानाओं ने कहा कि यूपी सरकार का फैसला एक समुदाय को टारगेट करने वाला है, मदरसों में पहले से ही हर तरह की पढ़ाई होती है।
तीन सौ सत्तर खत्म करने के बाद पीएम मोदी का पहला कश्मीर दौरा, चौबीस अप्रैल को जम्मू कश्मीर जाएंगे पीएम मोदी, कश्मीरी पंडितों से कर सकते हैं बात।
चीन की भारत में अंधेरे वाली साजिश, चीन ने उत्तर भारत के सात पावर ग्रिड को हैक करने की कोशिश की, पावर सप्लाई सेंटर को बनाया जा रहा था निशाना।
भारत में बड़े साइबर अटैक की तैयारियों में था चीन, एस एल डी सी के सी सी टी वी कैमराज में सेंध की कोशिश, भारत की एक एक गतिविधि पर नजर रखना चाहता है चीन।
मुंबई में शरद पवार के घर के बाहर प्रदर्शन, परिवहन विभाग के कर्मचारियों ने किया हंगामा, प्रदर्शनकारियों ने फेंके पत्थर और चप्पल।
शरद पवार के घर हुए हंगामे की जांच करेगी joint C P law and order Vishwas Nangare Patil, security failure और इंटेलिजेंस फेलियर की भी जांच।
शिवसेना सांसद संजय राउत का बीजेपी पर बड़ा आरोप, कहा मुंबई को केंद्र शासित प्रदेश बनाना चाहती है मोदी सरकार।
संजय राउत के मुंबई को केंद्र शासित प्रदेश बनाने वाले बयान पर बीजेपी का पलटवार, किरीट सोमैया का बयान, मुसीबत में फंसने पर ऐसे बयान आते हैं।
ईस्ट दिल्ली में रामनवमी पर भी बंद रहेगी मीट की दुकानें, मेयर ने कहा मीट बेचने वाली दुकानों का लाइसेंस होगा रद्द।
बेंगलुरु महानगरपालिका का बड़ा आदेश, रामनवमी में मीट की दुकानें रहेंगी बंद, स्लॉटर हाउस भी बंद करने के आदेश।
दिल्ली आई जी आई एयरपोर्ट से पकड़े गई आठ सौ चौरानवे ग्राम हेरोइन। युगांडा का यात्री कैप्सूल में भरकर लाया था हेरोइन। जब्त की गई हेरोइन की कीमत छह करोड़ रुपए।
मणिपुर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी को लेकर बवाल, पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प।
गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर के मेन गेट पर बनाया गया बंकर। मंदिर परिसर की सी सी टी वी कैमरे से निगरानी, चप्पे चप्पे पर पुलिसकर्मी तैनात।
गोरखपुर में एस पी नेता मनोरंजन यादव का सरेंडर, चौरी चौरा दंगों का आरोपी है सपा नेता मनोरंजन, पुलिस ने घोषित किया था पच्चीस हजार का इनाम।
यू पी के बाराबंकी में सफेदाबाद रेलवे स्टेशन के पास मिले पांच जिंदा बम। सभी बमों को ए टी एस की टीम ने किया डिफ्यूज।
लखनऊ में बर्थडे पार्टी के दौरान हर्ष फायरिंग, रईस जादव ने सड़क पर की ताबड़तोड़ फायरिंग, पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ मामला किया दर्ज।
यू पी के बहराइच में मजार हटाने पर अड़े हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ता, सिटी मजिस्ट्रेट को दिया ज्ञापन, बुलडोजर चलवाने की मांग।
लखनऊ के पांच जोन में चला बुलडोजर, अवैध निर्माण को किया गया ध्वस्त, संदीप गुप्ता नाम के शख्स का था अवैध निर्माण।
गाजियाबाद के रहने वाले एक छात्र की कनाडा में हत्या, मेट्रो स्टेशन के बाहर छात्र को मारी गई गोली। टोरंटो में ग्लोबल मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहा था कार्तिक।
बिहार दौरे पर केशव प्रसाद मौर्य ने कहा, बिहार में भी योगी मॉडल की चर्चा, बिहार में योगी मॉडल की जरूरत है या नहीं ये बिहार तय करे।
यू पी के बरेली में पत्नी ने पति की जमकर की पिटाई, डी एम ऑफिस के पास पति और उसकी प्रेमिका की चप्पल से की गई पिटाई।
यू पी के जालौन में सामूहिक नकल का वीडियो आया सामने, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय में चल रही थी परीक्षा, टीचर ही करवा रहे थे नकल।
नोएडा में ट्विन टावर को गिराने का दस अप्रैल को होगा ब्लास्ट ट्रायल, प्रशासन ने जारी की एडवाइजरी, पुलिस और सेना की रहेगी मौजूदगी।
उत्तर प्रदेश के रामपुर में धर्म परिवर्तन करने के आरोप में दो आरोपियों को पुलिस ने भेजा जेल, लालच देकर धर्म परिवर्तन करवाने का आरोप।
यू पी के सिद्धार्थनगर में जबरन धर्मांतरण का मामला आया सामने, मुस्लिम युवक पर लगा रामराज को करम हुसैन बनाने का आरोप, पुलिस में मामला दर्ज।
यू पी के सीतापुर में जे ई पर केस दर्ज करना पुलिस को पड़ा महंगा, गुस्साए जे ई ने काटी कोतवाली की बिजली, पीएम मोदी और सी एम योगी पर आपत्तिजनक टिप्पणी का आरोप।
देश में सेब अनार से भी ज्यादा महंगा हुआ नींबू, तीन सौ से चार सौ किलो रुपए किलो बिक रहा है नींबू। एक नींबू की कीमत पंद्रह से बीस रुपए हो गई है।
उत्तर प्रदेश में सब्जियों के दाम बढ़ने से परेशान लोग, नींबू के साथ मुफ्त मिलने वाली धनिया मिर्च पर भी महंगाई की मार।
मध्य प्रदेश में सब्जी की दुकानों से नींबू गायब, आम आदमी के साथ दुकानदारों की पहुंच से बहुत दूर हुआ नींबू, आसमान छू रही है कीमतें।
भोपाल में सी एम शिवराज सिंह चौहान करेंगे कलेक्टर कमिश्नर कॉन्फ्रेंस को संबोधित, तेरह सूत्रीय बिंदुओं पर होगी चर्चा।
मिशन दो हज़ार तेईस के लिए दलितों को साधने में जुटी एम पी बी जे पी, प्रदेश भर में मनाई जाएगी अंबेडकर जयंती, चौदह अप्रैल को पैंसठ हजार बूथों पर श्रद्धांजलि कार्यक्रम।
मध्य प्रदेश के सीधी में पत्रकारों से बदसलूकी पर मानवाधिकार आयोग सख्त, डी जी पी और रीवा आई जी ने एक हफ्ते में मांगा जवाब, कमलनाथ ने की उच्च स्तरीय जांच की मांग।
मध्य प्रदेश में खुलेंगे दो नए कैंसर अस्पताल, चिकित्सा शिक्षा विभाग ने केंद्र सरकार को भेजा प्रस्ताव, भोपाल और इंदौर में बनेंगे अस्पताल।
मध्य प्रदेश के शिवपुरी में हर्ष फायरिंग का शिकार बना बारह साल का मासूम। डांस के दौरान फायरिंग के लिए कट्टा छीन रहे थे दो युवक, ट्रिगर दबने से चली गोली।
किसानों के लिए मुसीबत बना मौसम, भीषण गर्मी के बीच ग्वालियर, पन्ना और रायसेन में खेतों में लगी आग, लाखों की गेहूं की फसल जलकर हुई राख।
राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बीकानेर दौरा आज, एन एस यू आई के स्थापना दिवस समारोह में करेंगे शिरकत।
करौली में पुलिस हिरासत में पिटाई से मुस्लिम युवक की मौत पर भड़के ओवैसी, कहा युवक से पूछा गया कि उसे जय श्री राम करने से आखिर कौन रोक रहा है।
राजस्थान की घटना पर ओवैसी का राहुल गांधी पर करारा तंज, कहा युवा नेता आंदोलन से गायब, अब हिंदू बनाम हिंदुत्व का प्रचलन प्रवचन नहीं देंगे।
करौली हिंसा के खिलाफ सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन, रैली पर पथराव करने वाले आरोपी की गिरफ्तारी नहीं होने पर जताई नाराजगी।
राजस्थान के करौली में दस अप्रैल तक जारी रहेगा कर्फ्यू, सुबह नौ बजे से एक बजे तक दी गई चार घंटों की ढील।
करौली हिंसा की प्रशासनिक जांच के आदेश, पंद्रह दिनों में सरकार को सौंपनी होगी रिपोर्ट।
करौली कांड पर डी जी पी एम एल लाठर का बयान, कहा दोषियों के खिलाफ होगी सख्त कार्रवाई।
करौली में झड़प के बाद बी जे पी का कांग्रेस पर निशाना, कहा कांग्रेस ने दिया हिंदू आतंकवाद शब्द, जलते राजस्थान पर चुप नहीं रहेंगे।
बिहार में सम्राट अशोक जयंती के बहाने बी जे पी ने दिखाई ताकत, पटना में बोले केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव, बी जे पी करती है अखंड भारत की कल्पना।
बिहार में जे डी यू ने आर जे डी को दिया बड़ा झटका, आर जे डी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे जे डी यू में होंगे शामिल।
झारखंड के हजारीबाग पुलिस को मिली बड़ी सफलता, पांच उग्रवादी गिरफ्तार, तीन राइफल, देसी कट्टा, तीस जिंदा कारतूस और डेटोनेटर्स बरामद।
बिहार के सहरसा में मुखिया की हत्या के बाद बवाल, आक्रोशित लोगों ने शव के साथ एन एच एक सौ सात पर किया प्रदर्शन, घंटों जाम में फंसे रहे लोग।
बिहार के सासाराम में लोहे के पुल की चोरी, जे सी बी और गैस कटर की मदद से साठ फीट लंबे पुल को चुरा ले गए चोर।
हरिद्वार में लाउडस्पीकर लगवाकर संतों ने किया हनुमान चालीसा का पाठ, स्वामी आनंद स्वरूप ने कहा नमाज के वक्त हम भी करेंगे हनुमान चालीसा का पाठ।
उधम सिंह नगर के काशीपुर में दो हेलीकॉप्टर्स की कराई गई इमरजेंसी लैंडिंग, सेना का बताया जा रहा है हेलीकॉप्टर तकनीकी खराबी की वजह से सड़क पर लैंडिंग।
हरियाणा के रोहतक में पौने तीन करोड़ रुपए की लूट, ए टी एम में कैश लोड करने आई वैन को लूटा, सुरक्षा गार्ड को मारी गोली।
कश्मीर घाटी में टूटे टूरिज्म के सभी रिकॉर्ड्स, पिछले तीन महीने में घाटी घूमने आए करीब साढ़े तीन लाख सैलानी, दशकों बाद पर्यटकों से गुलजार कश्मीर।
सत्रह अप्रैल को सात फेरे लेंगे रणबीर कपूर और आलिया भट्ट, एक्ट्रेस के अंकल रॉबिन ने किया कंफर्म, दो दिन तक चलेंगे शादी के फंक्शंस।
साउथ स्टार यश की के जी एफ चैप्टर टू का बोलबाला, एडवांस बुकिंग खुलते ही धड़ाधड़ बिके टिकट, चौदह अप्रैल को रिलीज हो रही है फिल्म।
कपिल शर्मा शो पर अभिषेक बच्चन ने किया खुलासा, बोले बाप अमिताभ मुझे नहीं करते गाइड।
Are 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 the Kashmir files की सक्सेस पर शाहिद कपूर बोले, सिनेमाघर में दर्शकों को देखकर अच्छा लगा।
श्रीलंका में सरकार के खिलाफ बढ़ता असंतोष, कोलंबो की सड़कों पर छात्रों का विरोध प्रदर्शन, पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर छोड़े आंसू गैस के गोले।
पेरू में महंगाई के खिलाफ लगातार दूसरे हफ्ते लोगों का विरोध जारी, सरकार की नीतियों के खिलाफ जमकर नारेबाजी।
ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में भारी बारिश के बाद आई जबरदस्त बाढ़, पानी में डूबे आशियाने, कई गाड़ियां हुई तबाह, घर हर तरफ दिख रहा है पानी का सैलाब।
कोलंबिया में भी आई भीषण बाढ़, भारी बारिश के कारण हुई तेरह लोगों की मौत। बाढ़ के चलते खदान में काम करने वाले मजदूर धंसे।